गर्मी के मौसम में लू से बचने के लिए और पेट को ठंडा रखने के लिए कई तरह के drinks और शरबत तो हम ज़रूर बनाते हैं। एक बार ये super healthy, super tasty UP Bihar का पॉपुलर सत्तू के ड्रिंक को ज़रूर ट्राई कीजिएगा, आपको ये बहुत पसंद आएगा। और इसे आज हम दो तरीके से बनाएंगे, सत्तू का मीठा शरबत और नमकीन शरबत। दोनों का जो स्वाद है ना वो एक से बढ़कर एक है, पीते ही आपको एकदम तरोताज़ा महसूस होगा। साथ ही साथ ये बहुत ज़्यादा हेल्दी भी है। तो वीडियो को बिना स्किप किए पूरा ज़रूर देखिएगा। तो चलिए बिना देरी किए इसे हम बनाना शुरू करते हैं। तो सबसे पहले हम ये सत्तू का नमकीन शरबत बनाएंगे। तो इसके लिए एक बड़े से बोल में मैंने यहाँ पे दो बड़ा चम्मच चने का सत्तू लिया है। एक गिलास शरबत के अनुसार दो चम्मच सत्तू एकदम परफेक्ट है। अब आधी छोटी चम्मच काला नमक डालेंगे, साथ ही स्वाद के अनुसार नमक भी डाल देंगे। तो मैंने इसमें आधी छोटी चम्मच सफ़ेद नमक डाला है। आधी छोटी चम्मच ही भुना हुआ ज़ीरा पाउडर, साथ ही एक चौथाई छोटी चम्मच काली मिर्च पाउडर डालेंगे। अब इसमें थोड़ा सा ये बारीक कटा हुआ प्याज डालेंगे। प्याज की जो क्वांटिटी है ना वो आप अपने पसंद के अनुसार कम ज़्यादा कर सकते हैं। मैंने इसमें दो बड़ा चम्मच ये बारीक कटा हुआ प्याज डाला है। हल्का सा तीखापन के लिए मैंने इसमें एक हरी मिर्च को एकदम बारीक बारीक काट के डाला है। अगर आपको तीखा पसंद नहीं है तो हरी मिर्च का जो बीज है ना उसको आप पहले निकाल दें, उसके बाद इसमें डालें। अब इसमें हम पानी डालेंगे। तो पानी पहले थोड़ा सा ही डालिएगा ताकि इसमें गुलठियाँ ना बने। और किसी भी स्पून या फिर विस्कर की मदद से इन सारी चीज़ों को एकदम बढ़िया से मिला लेंगे। अगर आपके पास दाल घोटनी है तो उसका भी यूज़ कर सकते हैं। देखिए सत्तू पानी के साथ एकदम अच्छे से मिक्स हो चुका है, इसमें गुलठियाँ बिल्कुल भी नहीं बनी हैं। तो अब इसमें हम बाकी का पानी भी डाल देंगे। तो इस शरबत को घोलने के लिए मैंने यहाँ पे पूरा एक गिलास ठंडा पानी यूज़ किया है। अब लास्ट में थोड़ा सा ये बारीक कटा हुआ हरा धनिया डालेंगे। इसके टेस्ट को और ज़्यादा बढ़ाने के लिए इसमें हम ये आधा नींबू का रस भी डालेंगे। अगर नींबू छोटे साइज़ में हो तो आप इसमें एक नींबू का रस भी डाल सकते हैं। एक बार मिला लेंगे और अब ये सुपर हेल्दी और टेस्टी सत्तू का नमकीन शरबत पूरी तरह से सर्व करने के लिए रेडी हो चुका है। और इसकी कंसिस्टेंसी को देखिए, एकदम परफेक्ट है। एकदम ठंडा ठंडा सर्व करने के लिए ऊपर से ये कुछ आइस के क्यूब्स भी डाल देंगे। वैसे ये पूरी तरह से ऑप्शनल है। अब सत्तू का मीठा शरबत बनाने के लिए फिर से एक बोल में मैंने यहाँ पे दो बड़ा चम्मच चने का सत्तू लिया है। एक गिलास शरबत के अनुसार दो चम्मच सत्तू एकदम परफेक्ट है। अब मीठा करने के लिए इसमें हम चीनी डालेंगे। तो यहाँ पे मैंने दो बड़ा चम्मच चीनी डाला है। इसके टेस्ट को और ज़्यादा बढ़ाने के लिए इसमें हम आधी छोटी चम्मच काला नमक डालेंगे, आधी छोटी चम्मच भुना हुआ ज़ीरा पाउडर डालेंगे, साथ ही एक चौथाई छोटी चम्मच काली मिर्च पाउडर डालेंगे।
अब पहले थोड़ा सा पानी डालकर इन सभी चीज़ों को एकदम बढ़िया से मिला लेंगे ताकि इसमें गुलठियाँ बिल्कुल भी ना रहे और चीनी भी पूरी तरह से घुल जाए। बच्चे तो सत्तू का ये मीठा शरबत बहुत पसंद करते हैं। जितना ये टेस्टी है उससे कई गुना ज़्यादा ये हेल्दी है। अब ये बाकी का बचा हुआ पानी भी डाल देंगे। तो इस शरबत को घोलने के लिए मैंने यहाँ पे पूरा एक ग्लास पानी यूज़ किया है। अब एक रिफ्रेशिंग सा फ्लेवर के लिए पुदीना के कुछ पत्ते भी डालेंगे। साथ ही इसमें हम नींबू का रस भी डालेंगे। तो यहाँ पे मैंने आधा नींबू का रस डाला है। अगर छोटे साइज़ की नींबू हो तो आप एक नींबू का रस भी डाल सकते हैं। एक बार सभी चीज़ों को मिला लेंगे और अब ये सत्तू का मीठा शरबत भी पूरी तरह से सर्व करने के लिए रेडी हो चुका है। एकदम ठंडा ठंडा सर्व करने के लिए मैंने इसमें कुछ आइस क्यूब्स भी डाले हैं। तो सत्तू का मीठा शरबत और नमकीन शरबत दोनों का ही स्वाद एक से बढ़कर एक है। इस गर्मी के मौसम में एनर्जी से भरपूर इस सत्तू के ड्रिंक को ज़रूर ट्राई कीजिएगा। घर में बच्चे बड़े सभी बहुत पसंद करेंगे। और ट्राई करने के बाद अगर आपको ये पसंद आए तो प्लीज़ आप अपने चैनल Shivani's kitchen को सब्सक्राइब ज़रूर से कर लें और बेल आइकन को प्रेस करके ऑल नोटिफिकेशन को ऑन कर लें ताकि मेरी जितनी भी न्यू रेसिपीज़ आए उसकी नोटिफिकेशन आपको मिल सके। और वीडियो को लाइक और अपने फ्रेंड्स और फैमिली के साथ Share करना ना भूलें। तो चलिए फिर मिलते हैं एक नई रेसिपी के साथ, तब तक के लिए बाय बाय।